नहाश्कार दर्शक विद्रोप गट दो दिन से एक घटना ऐसी आकार ले चुकी है जिसने पुरे राजकियव वायुमंडल को हिला के रख दिया है भारुक के कई पडोसी देश है नेपाल है बंगलादेश है श्रिलंका है पाकिस्तान है किसी भी घटना इस पडोसी देश में होती है बाकाइदा उसकी इसर हमें होना ही है और उसमें भी बंगलादेश जो एक से ज्यादा वजह की चलते हुए भारत से जुड़ा है अभी अभी इनकी प्रधान मंत्री या नए मंत्री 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 का शपत हुआ नरन्यमोदी के शुक्तम ने देने के लिए आई थी तभी तो ऐसे कुछ असार नहीं थे कि बंगलादेश में कुछ कितनी बड़ी उतलपतर होने जा रही है मगर कुछी दिनों में बंगलादेश में लोगों के रोश ने एक तरह से कहे तो शेख हसीना की सरकार को उठा के पहेंखती है यहां तक कि बंगलादेश के सर्जक इनके रास्त्रपिता मुजिबुर्यमान इनके पुतले को तोड़ दिया शेख हसीना को वहां से भाग कर भारत आ जाना पड़ा भारत आजाना पड़ा से आगे कहा जाना उसकी समझनेश में अभी भी शायद हो कहे भारत ने उन्हें पोलिटिकल असिलम यानी राजकी शरन देने से इंकार किया है हमारे कई दर्शक्मित्र ऐसा सोचते होंगे कि एक लोक्षाही देश जो लोक्षाही पत्त्ति से चलता था जहां बाकाईजा चुने कोई प्रेसिदेन थे प्रधान मंतरी थे और एक ऐसा देश जो अर्थ विवस्ता की मार्ग पर बड़ी सुद्रता से चलते हुए टेक्स्टाइल जेसे एक्षेत्र में पुरे विश्व में अपना नाम बना चुका था एक ऐसा देश जो भारत के पुर्व प्रधान मंतरी शुवति इंदिरा गांधी की द्रण मनुबन और नित्वत्व शक्ती की वज़ा से और हमारे जनरेल साम, मनेक्षा और उनके साथी जवानों की हिम्मत से भारत ने न सिर्फ पाकिस्तान से अलग किया, मगर एक स्वतंद्र देश की हैसियत से उसे स्थापित किया, डायकरी पचास सार हो यह रुखे, स्वन्तिवन की द्रत्रा है. ताजू होगा आपको कि बांगरादेश की पर कैपिता इंकम, यानि की व्यक्तिदिट आय, भारत की व्यक्तिदिट आय से ज़्यादा है, यानि कि बाहरत से ज़्यादा सम्रूत रहे. और फिर भी, शेख हसीना की जो कारे पद्धती थी, जिस तरह का एकाधिकार उन्होंने लोक्षाही के नाम पर प्राप्त कर रखाता है, जिस तरह सिक्रेट सर्विसेस से लेकर लश्कर काथ, वो अपने विरोधियों को मात करने के लिए इस्तमाल किया कर दी थी, जिस तरह से गट मंगलादेश के इलेक्शन में विपक्ष ने भाग ही नहीं लिया और विपक्ष नेताओं को पकड़ पकड़ के जेल की सलाकों के पिसे दख्यन दिया गया था, ऐसा कहा जाता है कि अम अपने विए सरकार नहीं है, आप अपने आपको लोगशाही नहीं बता सकते, और तीन तारिख, नौ में मैंने की सितंबर, तक आप, आपकी सरकार को परखास कीजे, लोगशाही की प्रक्रिया के अनुसार बंगलादेश में चुनाव कराईए, और उससे प्रस्तापित की ह कोई सरकार को ही अम्मान्यता देगे और उसे ही बंगलादेश का राज चराने का अधिकार होगा, हाला कि इसके कोई जिसे ओफिशल सबूट कहे, ऐसा कोई डॉक्युमेंट उपलब्द नहीं है, मगर राजनेतिक गलियारे में जो बातें कही जाते हैं, उसमें कही बातें, हमेशा सही होने के बाउजूर भी उसके आपको ठोस पुरावे नहीं मिलते। वहा सत्ता के सिंगासन पर सवार था, विरोध पक्ष या विरोध पक्ष के जवान के लिए कोई जगा नहीं थी, और जो भी विरोध करता, उसे या तो सिक्रेट सर्विस या वहां की पुलीस या साइन्या धर्द बोश्ते। प्रेश वही छापता, जो सरकार उन्हें छापता है ऐसा कहा है, अपनी मर्जी से कोई समाचार बनते नहीं थे, छपते नहीं थे, बांगलादेश का प्रेश पूरा सरकारी प्रेश बन चुका था। इसके बावजूद भी चीन से जो टेक्स्टाइल इंडस्ट्री ने खिसकना शुरू किया, बांगलादेश उसका बहुत बड़ा लाबार्ती बरत है। ये मंगलादेश, जो हमरा पड़ोसी देश है, जिसके जनम दिलाने में वेरत का हाथ है। भात्की, प्रधान मंत्री, श्रिमती इंडिरा गाधी जिसके लिए ज्यानी जाती है, साम मनेक्षा का नाम जिनके साथ जुड़ा हुआ है, सिम्ला करार का नाम जिसके साथ जुड़ा हुआ है, जब जित्सी अडवरा का नाम जिसके साथ जुड़ा हुआ है। ऐसी एक घटना, जिसने एक शरम अत्र में पुर्वर पश्यम पाकिस्तान नाम के दो टुक्रों, एक ही देश के टुक्रों का अलगाव करके पाकिस्तान से, पुरो पाकिस्तान जो कहा जाता था, उसमें से बांगरादेश का सर्जन किया. हलांकि राष्टपती हुजीबु रह्मान ज्यादा थीक नहीं सके, उनका फून हो गया, शहादत हो गई, और उसके बाद बांगरादेश में जो सरकारे चली, और इसमें भी गत्व पंदरा साल से जो सरकार चल रही थी, शेख हसीना की, वो सरकारे मनमानी करती रही, सत्ता का दुरुपयोग करके विपस्ट को रौनती रही, उनको खुद को अनुकुल हो, वो ही शाषन विवस्तार, वो ही खबरें चपती रही, और लोगों में असंतोष बढ़ता गया. बेरोजगारी और गरीबी, ये दो मुद्दे कहे जाते हैं, वगर इसके अलावा भी और कई परिबर होगे, जिनमें चीन और मकिस्तान का नाम भी लिया जाता है, कि इनके भी इसमें कही न कही तार जोड़ते हैं. भारत इतना बड़ा देश, बंगलादेश का पड़ोशी देश, और हमें इसकी बढ़क तक क्यों न लगी? हम क्या कर रहे थे? हमारे सिक्रेट सर्यसिस क्या कर रहे थे? श्रिमान जैशंकर क्या कर रहे थे? इनकी अभी छोटे से अभी अंतराल में, ये दुसरी राज की गलती है. हम मनते हैं कि भारती विदेश नहीं कि कही न कहीं चूक रह गई और भारत का एक ऐसा मित्यदेश, इतना सब होने के बावजूद भी, बंगलादेश भारत का मित्यदेश था, भारत के साथ ख़ड़ा रहता था, ये मित्यदेश आज, भारत विरोधियों के हाथ में जा गिरा है, एक बहुत बड़ी घटना है, हम चाहते हैं तो खुद ये पूरा ब्योरा आपके सामने रजू कर सकते थे, इसी विद्वार राज्की विष्णशक को निमंत्रित करके, उनके जरिये ये बात आपके समक्ष रजू कर सकते थे, मगर आज पूरा दिन जो हम समाचार देखते रहें, उसमें फोर पीम न्यूस चैनल, भाईशु संजय शर्मा जी की, उन पे हमने एक वार्थालाप देखा जो अभई दुबेजी के साथ था, उसके कंटेंट और कावरेज से इतने प्रभावित होकर, हमने सोचा, कि बहुजन हिताए, बहुजन सुखाए, अगर यही बात, जो इतनी बखूबी कही गई है, वो एक बार फिर हमारी चैनल के मध्यम से हमारे दर्शक्रों के सामने रखी जाए, तो शायद, संजय जी के जो प्रयास है, अभई दुबे साब का जो, उनकी जो विद्वता है, उनका जो जो ज्ञान है, ये पूरे मस्रे को सही परिप्रेक्षमें, सही परिमार्ण में रखने में, हम शायद काबिल होंगे, और इसलिए, चुक्कि ये निनए, हमारे ताय किये हुए निबेट, हमारे पैनलिस्ट, वो विनती करके, लास्ट मिनिट हमने चेंज करके, सोचा कि ये प्रसारित हो चुका है, पब्लिक डोमेन में है, तो इसे अगर हम उनके पूरे रेफरेंस के साथ, हमारी चैनल पर रखें, तो शायद कोई संजय जी को इतराज नहीं होना चाहिए, मगर फिर भी, एक उपचारिक्ता के खातिर, एक व्योस्ता के भागरुप, हम संजय जी की, पुरु मंजूरी की अपेक्षा, ये अभई दुवेजी के साथ की इनकी जो चच्चा है, फोर्पियम्दे, उसे हमारे दर्शकों के लिए, फिर से व्रोर्कास करने में, गवरवानुवित अनुभव करते हैं, क्योंकि हमने पुरे रेफरेंस और क्रेडित दी है, हम मानते हैं, कि इसमें कहीं भी, उरिजिनल सोर्ष जो है, वो सोर्ष को कहीं भी च्छिपाने का या किसी और तरीके से दबाने का प्राइट्र नहीं किया गया, हम फोर पियम के अभारी है, अभई दुबेजी जैसे विद्वान, ज्याता, जो इस ख्षेत्र में अपने अकलग पहचान रखते हैं, उनके अभारी हैं, और फोर पियम चैनल के भी उतने ही अभारी है, जिनकी वज़ा से आज बंगलादेश की जो घटना घटी, उसके बारे में हमारे दर्शक मित्रों तक हमें बात ले जा सके। अगर पुरो मंजूरी लेने में कोई क्षती हुई भी है, तो शमा याचना के साथ हम अब पोर पियम पे जो अभाइद उवेजी के चाच्चा प्रसारिक की गई है, उसको हमारे दर्शक मित्रों के ग्यान के लिए पूरे सनमान के साथ, पूरे एक्नॉलेजमेंट के साथ पुना प्रसारिक करते हैं, आशा करते हैं कि इस से जो हेतू से संजेजी ने ये प्रयास किया है, जो हेतू से अभे दुबे साब ने ये ज्ञान अपना जन समक्ष रखा है, वो हेतू के पूर्ती में थोड़ा एक हिस्सा जुनने का हमें भी सोभाग्य प्राप्त होगा, उनके जिन्यान को और लोगों तक ले जाने में हम भी काम्याब रहेंगे, यही प्राथना के साथ, यही कामना के साथ, यही एकनोलेजमेंट और धन्यवाद के साथ, हम अब 4 पीम पे अभाई दुबेजे के साथ आई होई कर्चा के, पुना प्रसारिज करते हैं। नमस्कार, मैं हूँ संजय शर्मा, आप देख रहे हैं 4 पीम न्यूस नेटवर्क। बंगला देश के हालात भारत के लिए बहुत चिंता जनाख है। बंगला देश में जो कुछ हो रहा है, जो कुछ हुआ वो भारत के लिए ठीक नहीं है। भारत के हालात वैसे भी इसलिए खराब हैं क्योंकि हमारे सारे पडोसी देशें उनसे रिष्टे हमारे बेगड़ चुके हैं। मैं अबेद अबेजी के सेंग रोज शो करता हूँ, जाने वारे पत्रकार हैं, रोज एवीपी चैनल पर आप उनको सुनते हैं, बहुत अच्छी किताबे रिखियें, बहुत अच्छी जानकारी रखते हैं। मैंने आज बंगला देश के मुद्वे पर उनसे चर्चा करी हूँ, मैंने संजरा उट के उद्ध कि अतवीपी चाहिए हूँ, अबेज़ शासक को इस सबक लेना चाहिए कि जो अंदोलन कर रहे होते हैं, लोग उनको पर्जी भी नहीं कहते हैं, उनको आंदोलन जी भी नह पाकिस्तान चले गए तो तमाम मुद्वे पे देश के हालातों पे क्या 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 असर पड़ेगा बंगलादेश का बहुत ज्यान वारी आपको नॉलेज़ वारी जानकारी मिलेगी आज अवेजी की बात समने के लिए हम अवेजी के पास चले उससे पहले एक रोकेस्ट आपसे और एक खुशकबरी आपसे हमने जो फोर प्यम मुजिक चैनल शुरू किया था उस पर पहला गाना बस हम कुछी दुनों में हम लोड करेंगे पहला गाना पिससे आपकी प्रितिरिया चाहेंगे कि आपको फोर प्यम है पुरे दुनिया में चाहे हुआ है पंकच जी ने मेरे लिए जो शुक्रामना दिया हो मेरे बड़ी अमूल है सुमाता हूं पंकच जीने क्या का फोर प्यम मुजिक चैनल के लिए नोस्ते मैं पंकच और गीत संगीत सुर ले ताल हम सब के जीवन का भी नंग है और यह सं संगीत का चैनल लेकर आ रहे हैं तो बहुत बढ़ियां सुपकामनाओं के साथ आप सभी को धन्यवार तो यह पंकच जी की सुपकामनाओं थी बहुत-बहुत आभार आप साइट देख रहे हैं 4PM Music का लोगो आज ही अपने यूटूब पे 4PM Music डारी उसको सब्सक्राइब करिए चलते हैं अवे दुबेजी के पास 4PM यूज नेटवर्क में स्वागत है अवे दुबेजी आपका भारत के पलोसी देशों में एक के बाद एक बड़ी घटना है घट रही हैं भारत के लिए बहुत चिंता जनक बात है क्योंकि लगातार पलोसी देशों से हमारे संब्सक्राब हुए हैं नेपाल जैसा देश पूरे भारत में सिर्फ बंगलादेश की चर्चा है तो कि बंगलादेश का तक्ता पुरट किसी भी रूप में भारत के लिए अच्छा नहीं है एक सरकार अगर कुछ कट्टर पंती लोग आ जाए तो वह देश के लिए अच्छा नहीं है और उनके पडोसी देशों के भारत से जादा अच्छा चल लाता क्या-क्या गलतियां हो गई शेक हसीना से क्या ये गलती बड़ी थी कि उन्होंने आंदोलन कर रहे चात्रों को आतंगवादी के दिया उल्टा-उल्टा-उल्टा-बोल दिया और भारत पे इसका क्या परणाम होगा मैं विस्तार से आप परणादा चाता हूँ पहली बात तो यह है कि आप मुझे ताज्यूब है कि आप नहीं यह कहाँ बंगला देश में एक डिमोक्रेटिक गवर्मेंट चल रही थी और उसको हटा कर वहाँ पर एक फौजी सरकार आ रही है भारत में और भारती जनता पार्टी में और भारती चुनाओ शेह घसीना ने जीता था वो एक स्वतंत और निश्पक चुनाओ था जो उन्होंने जीता था उसके बात से लगातार बंगला देश में जो लोगतंदर का ग्राफ है वो नीचे गिरता रहा चुनाओ होते रहे लेकिन उतर उतर चुनाओं को शेह थीनाओ के उसके नोच मने विपकश के लोग उनके खिलाब चुनाव लड़नी रहेते और उसमें शेख फीना छुनाव दिशी ती तो अमेरिका तक ने कहा था कि इस चुनाव को हम निश्बख चुनाव नहीं मान थे और उनों ने कहा niego से आपको सब्ता में न रोगर दिया के लिए ये अमेरिका ने इसको चिताब नहीं दी थी, हाला कि इसके कोई प्रमाण नहीं है, लेकिन अख़वारों में मीडिया में समझे गए ये प्रकाशित हो चुछा था, अब एक ऐसी सरकार जो कि लोकतंत्र की आड में पूरी तरीकेशे सौ फीस्दी निरन कुछ सरकार थी, नरे अब एक के बाद एक के बाद एक चुनाओ जीतते रहे, महम्मद यूनुस, जो बंगलादेश ग्रामीर बैंक के संस्कापक हैं, जिनको नोबल प्राइस मिल चुका है, उन्होंने अभी कल के इंडियन एक्सप्रेस में छपेग इंटर्विव में उन्होंने कहा है, कि आप क पंदरा साल से बंगलादेश में कोई निश्पक चुनाओ नहीं हुआ, शेख हसीना बाकाइदा एक लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक परदे के पीछे एक निरंकुष शासक थी, उन्होंने सीक्रेट पुलिस, मिलिटरी और फौज इन सब का बिवक्ष के दमन के लिए इस्तेम पूरा का पूरा एक डिस्कोर्स बना आया आता था और मीडिया पूरी तरीचे से कैप्चरड था, मीडिया की दम नहीं थी कि वो शेख हसीना की सरकार उनके प्रवक्ताओं दोरा किये गए किसी वी वक्तार का खंडन कर सकें, या उसका वेकल पेश कर सकें, ये इस्ती थी अब भारत की सरकार के साथ, द्रेंद बोदी की सरकार के साथ में, शेख हसीना की बहुत अच्छी, बहुत शांदार दोस्ती की पीछे, अगर भारत के द्रिश्टकूर्ण से देखें, तो इसमें क्रोनी कैपिटलिस्म का बहुत बड़ा हात है, हम लोग इस बिष्टी के किस तरीके से बंगला देश में गौतम अदानी को बड़े बड़े ठेके प्राप्त हो रहे थे, और वहां की कंपनियों को पीछे करके शेख हसीना और बोदी के बीच में जो मित्रता थी, उसके जरीए वो सब चीज़ें प्राप्त हो रही थी, और बंगला देश की, बंग में आ रही थे, क्योंकि हम लोग उस तरह के मीडिया यो वैकल्पिक मीडिया है, वैकल्पिक मीडिया कम ध्यान नहीं, कम ध्यान देशी, आप चीज़े बंगला देश में ये, मैं खुद भी मानता हूं, बंगला देश में चुकर यह घटना हो गई है, इसलिए मैंने कल के में पाया कि वैकल्पिक मीडिया तुस तरह की खबरों, विश्टेशनों, तत्यों से पूद तरीके से भरा हुआ है, मुझे अभी भी संदे है कि भारत के मुख्ध, भारत के मीडिया में ये बात भी आएंगे, क्योंकि ये बात है कहना उस तरीके से खत्रे से खाली नहीं ह इस बात को खायाता है, बंगलादेश का आर्थी चमक का, इकोनोमिक मिरेकल खायाता है, इस सही है, बंगलादेश पिछले करीवन बारा-तेरा साल से लगातार साथ पौने साथ फीस्दी की दर से उसकी अर्फ़वस्ता आगे बढ़ दही थी, मुख्ध तोर पर जो टेक्स् बहुत सारे रेडिमेड वस्तरों की दुखानों पर जाएं तो आपको बहुत सारी चीज़ें मेड बंगलादेश में लेंगी, इनकी बहुत अच्छी क्वाल्टी होती ही, हम तो लोग बड़ी चावत पर करीद के उनको पहनते हैं, इस से बंगलादेश में अर्फ़वस्त बंगलादेश में हो रहा था, गरीग और अमीर के बीश में जबरदस खाई बढ़ती जा रही थी, और एक छोटे से देश में एक करोड़ असी लाफ नौजवान बेरुज़गार थे, जो बगावत हुई है हसीन सरकार के खिलाफ, वो बगावत यूनिवर्स्टी के छातरो ने की है, विश्वद्याले के छातरों ने, जो आम तोर पर जिनके माबाप खाते पीते होते हैं, उन लोगों ने बगावत की है, तो उनको लोगों लग रहा था, हमारा भबश फिल्कुल अंदकार में है, एक स्थाई और समाज जनब रोज़दार पाना उनकी मात्वा कां पीचा थी, और बंगलादेश की अर्थवस्ता, जो के पूरे दक्षण एशिया में सबसे जादर तेली के साथ आगे बढ़ दई थी, वहां की जो प्रतिव्यक्ति इंकम थी, पर कैप्टा इंकम थी, वो तीन कुनी हो गई थी, और भारत को भी उसने पीछे चोड़ दिया निकटर का जो बुक्ति संघर्ष सा बंगलादेश का उसमें भाग लेने वारे सुन्ता सग्राम सेनानियों और रिष्टेदारों और उनकी संतानों के लिए नौक्रियों में आरक्षण घोशित किया, वैसे ही आग लग देचा लोगों को रोजगार नहीं मिल ले हैं और आ नांदोलन ने फिर लोगतंत्र के समर्था कांदोलन की शक्त ले दी, क्योंकि असली समस्था डेफिसिट ऑफ डेमोक्रिसी था बंगलादेश में, लोग पिशले पंद्रे साल से लगातार निरंतर लोगतंत्र के नाम पर जो दमन हो रहा था, उस दमन से बिलकुल आजिज आजिए थे, यहाद के शेख सीना ने नांदोलन कारियों के बारे जनता से अपील की थी, कि ये लोग रजाकार है, रजाकार वो थे जन्नों ने एक सतर में सुनता, मुक्तिमाहिनी के लोगों की उपर अथ्याचार की थे रजाकारों ने, रजाकार हैं उनको लोही की रोट आज पहले पर अपके खबर चपी है, कल के अखवारों को आप देखिये, आप तीवी मीडिया को छोड़ दिए, कल के अखवारों को देखिये, समय नौ में और दसमें पेश्ट में खबर है, कि मंगला देश में बहुत जादा प्रदर्शन हो रहे हैं और किलिस्व और मिलि से निवट लेंगी ज़्यादा कुछ में होने वाला नहीं है थोड़ी लोग हाय तोभा मचाएंगे और उसके बार फिर मामला इस तरह पंद्ले साल से चलता रहेगा तो यह स्थिती थी अप मेरे ख्याल से देश में जो एंटिये सरकार है उसकी भी आँखे खुल जानी चाहि कि एक बहुत-बड़ा संदेश ज है जो भारत के शास्तों को चाएवो सत्ता में हों चाहिए वो कि सप्रोशाम हो इसी तरहेका से आप परोसी देशों में अपनी जो आपकी जासुसी संस्थाएं हैं जो आपकी इंटलियेंस एजेंसी हैं विशन बूरेंस ब्यूरो आप इ तो ने उसके अंदर इसमगल कर दी कुपंक्ति यह है कि बंगलादेश में मानियोटीज की ऊपर और उनके मंदिरों की ऊपर हमला हो रहा है कि कितने हमले हुए कितने लोग हता दूए यह अभी उन्हें नहीं पता है लेकिन हुने दो लाइने उसके अंदर डालनी वह भारत उ किसी बात की ऊपर है इसके लिए बंगलादेश से उनको कटर पंतियों दोरा निशकासित किया गया इस्थिती यह है कि सरकार इसका पूरा फाइदा उठाने की कोशिश करेगी उसको हिंदू बना मुसल्मान का रन देखे है कि मुसलिम कटर पंतिया कर रहे हैं लेकिन मुख्य बात यह है कि दुनिया में कोई भी व्यक्ति इसको लोकतंत्र जरावी प्यार है वो शेख हसीना का लोकतंत्र का मॉडल जो है उसको लोकतंत्र मानने के लिए तैयार है बंगलादेश के समान बुद्धी जी जो भारत जिरोधी नहीं है और भारत को बड़े हमदर्दी की निगाह से देखते हैं उन सब को इस बात का बहुत दुख है कि भारत सरकार ने शेख हसीना दौरा की लगतार के जा रहे लोकतंत्र के हननन को लोकतंत्र क्यों करार दिया जिस वक्त तुम्हां जबरतस नंदोलन चलना आता भारत सरकार ने का यह वहां का अंदरूनी मामला है तो मुहमद यूनिस जैसे लोगों ने जो लगातार भारत सरकार के और यहां के अर्शास्तियों के भी संपर्द में रहते हैं क्योंको उन्हें माइक्रों क्रेडिट का भौट बड़ा इंडोवेटर माना याता है बहुत बड़ा चैंपियन माना याता है जो बंगला देश में उन्हों ने करके दिखाया तो नमूने के तॉर पे लोग उनसे बाठीच करते हैं उन्हों नवेल प्राप्त हुआ था हम लोगों के समध का बहूत दुख है कि भार सरकार ने बंगलादेश की शेक हसीना सरकार को इतना ज्यादा समर्संग क्यों दिया और पूरे भारत के मीडिया ने हसीना सरकार की जो ज्यातियां थी जो लोगतंत्र विरोही गत्विदियां थी जो निरनकुष्टा थी जो तानाशाई थी और हिंसक किसम की तानाशाई थी कुछ हिंसा किसम की तानशाई के सही तक्तियों को अपने श्रोताओं और पार्ट्वों के सामने क्यों नहीं रखा आज संजर राउत का एक बयान बहुत चर्चा में है और उन्हें कहा है कि भारत में भी हालात कुछ-कुछ इस तरह के उनका भाव ये था कि यहां भी बेरोज करने वाले पढ़जी भी नहीं होते, आंदरन करने वाले आतनकवादी नहीं होते, कम से कम दुनिया के शासकों को ये सबज लेना चाहिए, बंगला देश से सबख लेना चाहिए, कि जैसा आपने कहा कि बहुत बढ़ते हुई, five trillion economy, छे trillion economy, हकीकत नहीं होती, हकीकत ये होती देश में, किसानों को पीड़न ना हो देश में, नौजवानों के लिए अगनी वीर जैसी योजना ना ही, मैं यह नहीं कह रहा कि भारत में कभी ऐसा सकता है, मैं सोच में नहीं सकता कि भारत एक इतना महान देश है, यहां पे कभी सेना इस तरह नहीं कर सकती, यहां पे डेमो को अपने सारे जो कुछ भी मन में उनके आगरे दुरागरे हों उनको ताथ रखकर बंगलादेश की घटना उसे सबक लेना चाहिए पहली वार उसका कारण क्या है उसका कारण यह है कि भले ही आपकी अर्थवस्ता श्री लंका की तरह उसका मैल डाउन नहों भले ही आपकी अ श्री लंका से कोई मकाबला ने किया सकता भारत की चुनाव प्रणाली भी बहुत मजबूत है बहुत अच्छी है मैं मानता हूं कि जो एडी आर ने एस्सोटेशन फॉर डेमोग्रिटिक रिफॉर्म में जो आपने दिये हैं कि जिन निरवाचन छेत्रों में जो वोट गिन विपक्श का इतना दमन चिना सकता इतना दमन शेखहसीना ने बंगला देश में किया था और भारत में जो टेमोर्यक्रिक डिफिसिट भी था वो दो ऑजार चॉविस के चुनाओं में हम देख सकते हैं कुरेक्श डेमोर्यक्रिक डेफिसिट में भी संशोधन हुआ है व विवश्च को सारा भृष्टाचार काई भृष्टाचारी क्या कि वो कड़गरे में खड़ा कर दें और खुछ सब्ता रूड हो जाएं और चार सो सीटें पराप्त कर लें ऐसा नहीं हो पाया इसका मतलब है भारत में लोकतंत्र लोकतंत्रिक प्रक्रियां हैं बंगला देश श्री लंका या किसी भी देश के मकाबले बहुत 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 रस्थिती में हैं और इसके लिए हम लोगों को अपने उन फाउंडिंग फादर्स का जिरों है लोकतंत्रिक अपना की थी उनका शुकर बजार होना चाहिए कि उन्हों एक इस तरह का ढाचा हमें दिया कि अगर A.D.R. ने जो आपने दिये हैं वोटों की गिंटी के उसकी सही सही सफाई नहीं आई अगर ऐसा पका बंदोबस नहीं हुआ अगर अगली बार गिंटी होगी तो इस तरह की गलती नहीं होगी ये सब नहीं हुआ अगर अगर लोगों को रोजगार देने के पुखता उसका बंद तो दीरे दीरे समस्या यहाँ ही संगीन होती जाएगी एक साल में दो साल में नहीं पात साल में नहीं लेकिं दफ साल में कहीं बी कभी भी हो सकता है His वो कितना दुख़द होगा आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं और अभी आप विश्व बैंक की एक रिपोर्ट पढ़िए वो रिपोर्ट भी आज ही आज ये कल ही उस सामने आई है मिडल इंकम ट्रैप की उपर रिपोर्ट है किस तरह जो कई देश जो हैं वो एक मजोली इ इंकम से आगे नहीं बढ़ पाते हैं मिडल इंकम ट्रैप कहते हैं उसको उससा साफ कहा है कि अमेरिका की जो प्रतिवेक्ति की आज़नी है भारत अगर जिस गती से प्रगती कर रहा है उसकी अर्थ वहस्था आगे बढ़ द़ए है आगे सतर वर्ष लगेंगे अमेरिका की प्रुटिव्यक्त आम्दनी का एक चौथियाई हासिल करने में अब आप तोचिए बोड़ी जी यो दावे करते हैं रोज विश्विवन की रिपोर्ट से आप मकाबला कर गरे देखिए उन दावों का यानि अमेरिका की जो प्रुटिवक्त आम्दनी है भारत में लिखा हुआ यानि चीन भारत से सतर बुनी सतर बुनी भारत सतर बुनी धीमी रफ्तार से भारत प्रगपी कर रहा है चीन से तो जब अर्थिवस्ता की आपकी असरी हालत यह है अब विश्वेंग अगर भारती अर्थिवस्ता की तारीफ में अगर कोई बात कहता है तो परन यहां पर मंचों पर उसका जाना शुरू हो जाता कि विश्वेंग नहीं कहा लेकिन इस रिपोर्ट को लगातार दवाए खटना से श्री-लंका नी खटना से भी समध लेना चाहिए था मंग्यादेश की चरोनी कैमश्या का सामना करना करना पड़ सकता है इसी सामना करना पड़ सकता है जिनके बारे में आज हम कलपना भी न ही कर सकते है अब ये भारत अभी बड़ा कन्फ्यूज है शेक हसीना को पर्मानेंट शरण दी जाए नहीं दी जाए इसको लेकर कोई खास फैसला आनी रहा यह लाइन कहती है रही शेक हसीना पर हमने छोड़ दिया भारत कन्फ्यूज है कि उसको बंगला देश से रिष्टे कैसे रखने पुड़ेंगे शेक हसीना का रोकना उनको शरण देना उससे बादहात है शेक हसीना ना तो मेरी जानकारी है भारत से शरण मांगी भी नहीं है वो के वर भारत उनके लिए एक ट्रांसिट पॉइंट है उखा जा रहा है कि उनकी वहां से जो हेलिकॉप्टर में जो फ्लाइ शेक हसीना की भतीजी के पती है यानी शेक हसीना के परिवार के सरस्से ने डिन के साड़े के वाराज़ वहां पर गये अ कि घर में उनके ख़र में और स्टीफ़ा देजिए और देश शोड़के चले जाएए वरना आपकी सुरक्षा की हम कोई गारंटी नहीं ले सकते शेक हसीना ने कहा कि मैं स्टीफा दे दूँँगी लेकिन मैं देश के नाव एक संदेश जाना चाहती हूँ उन्हों का संदेश उन्देश मत दीजिये परना हालात और बिगड़ जाएंगे तो बिना संदेश दिये ही एर फॉर्स के विमान से ही वो अगर फॉज उनके खिलाफ होती तो फिर फॉर्स का विमान उनको महिया नहीं करा जाता जाएंगे फॉज भी उनके साथ सील फॉज भी उनको बचाने में नाकाम रही हम समझते हैं कितनी बुरी हालत होगी जिस नेता के पक्ष में फॉज खड़ ठीक हो रहे चीनाओ लंके पाकिस्टान में हो रहे चुनाओ भी तो अमेर और प्रचल स्थम में लस्टीं वहां चृषर पीर बैका खिसी कि अचल यह है और भारती विदेशनीथी है इस वस्मार इसके लिए और देए शी-Lanka चीजलादेश टी, न ही जो सरकार भनी है जो अंत्रिम सरकार भनी है वह पूरी ग्रिय के चीजलादेश. नायbread चीन. नायपाल चीन कि मैं चीन ने जिस तरीके से डोकलाम में और अदाफ में जो कर किया है वो तो रहो जनानली खुद भी उसको कितने बार उठा चुके हैं तो परसिदिया बहुत विदेशनीती के बिल्कुल विफ्रीत हैं जिस तरीके से विदेशनीती इन लोगों ना चलाई है अगर आप लिया भर में ग्लोबल इस तरफ पर आपनी विदेशनी की कहां कामयाब करेंगे तो यह भी एक बहुत बड़ी बहुत बड़ी इनके सामने चुनोती है और बंगला देश में जो घटित हुआ है उससे भारत के जो रोजगार जो जो बेरोजगार और असंतुष्ट लोग है असंतुष्ट नौजमान है उनके सामने एक नमूना सामने होता कोई ऐसा भी हो सकता मैं यह नहीं कहरा हूँ को ऐसा करेंगे इसके खत्रे मौजूद है हमारा क्या गलती कहा हो गई भंगला देश की सरकार पर नहीं पूरी तरी कैसे भारत विरोधी होने वाली है हिए कर工 कुद के पसी ऊशर नहीं होगा हिंडू और वहां हमले शुरू हो जा है और हिंदूों को तंग करना शलों की जग से तस्वीर हैं कि मंतरों पर हमले हुएं ध्यासरण करना लेकिक हो है भारत में जो हिंदुत के ट्रोल्स हैं जो एजेंट प्रोवकेटर है भड़काऊ एजेंट है वो भी उन तस्थीरों का भारत में सांप्रदाएक सद्वाव को बिगाडने के लिए देशा इस्तेमाल भी कर सकते भारत से चुक कहा हूं कि जो एक के बाद जितने परोसी देश ह हमारे उन सबसे हमारे रिष्टे खराब हो गए हम कोई भी रिष्टे भेता नहीं कर पाए और कहा जाता है कि ईश्वर से पहले अपने परोसी से प्रेम करो और भारत जो है वह जाती है कि आप बिग ब्रदर हैं अगर आपकी बात नहीं मानी गई तो आप धंडिस भी कर सकत हैं बड़ा भाई जो है चोटे भाई को चपतिया सकता है जब आपकी यह आपकी बन जाती है और जब आप उची जगह से खड़े होकर आशीरवाद देने की मुद्रा में बने रहते हैं हमेशा तब फिर यह ऐसी स्थितियां बनती है या तो आप वास्तों में शक्तिशाली हो जीन और अमेरिका की तरे्चे लेकिन आ आप आपके शक्तिशाली होना का आपका केशली दिखावा है भारत का साइसा इसलाएं बहुत बढ़ी है और सुरस्था का साइस ही बहूत बढ़ा है और टिकाव है टिकावज बने regular नीटे कि सिर्ता है यह सब ब Hahn से भाके ठीप लेकिन बड़े साइज को बड़ी ताकत मान लेना अनुशित है आपका आकार बहुत बड़ा इस्तमदी नहीं है कि आप ज्यादा शक्तिशाली है तो यह एक ऐसी स्थिती है जिसका ख्याल इन लोगों को करना चाहिए भारत को बहुत अपने रविये में काफी संचोधन करना प्रदान मंत्री तो इसे विनमर हैं वो पाकिस्तान तक चले गें ते हवाईजा जो तार दिया था नवाश अनुभी को हैपी बाड़ ये कहने के लिए और विनमर ता और क्यों सकती है नवाश शरीफ जी की माम्मी के लिए अपक्टे के रिए वो कप्रेशल वाइए और आ काम को इन्हें पूरा करना है उस असाधण किसंगी वह पहल कदमी लेंगे पाकिस्तान से संब्द अच्छे हो जाएंगे चीन के साथ चीन के जह जो चीन के राश्टपती हैं उनके साथ उन्होंने तो जूला जूला ता नदी के किनारे हम लोग जानते हैं इस तरह से उन्होंने कुछ बहुत जबर्दफ फोटो अपॉर्चुनिटी जिसको कहते हैं ना बहुत खानमंत्री कैमरा प्री है और फोटो प्री हैं तो विदेश जो एकारत होता है वो बहुत कड़वा होता है बहुत खल्क होता है तो बार बार विदेशी नेताओं के साथ गले मिलने से वो समस्या हल नहीं होती उनके साथ जूला जूलने से भी समस्या हल नहीं होती उनके साथ बिर्यानी खाने से भी उस समस्या हल नहीं होती विदेश रखेंगे हम लोग बहुत शुक्रिए अबेजी आप इत्ता किवी समय दिया हमार थेंक्यों तो इते अबेज बता रहे थे कि किस तरह हालात खराब हो गए हम बंगलादेश के और हमारे देश के इसका क्या क्या असर पड़ेगा उसको यकीन है जानकारी आपको पसंद आई हो झाल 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 झाल